हलो दोस्तों सौगत आपका मेरी चनल प्रैडी पॉइंट बात करेंगे डारेक्ट एक्स और इन डारेक्ट एक्स क्या होता है किस पर लगता है ठीक है इस बारे में डिसकस करेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बाप पर लिटे हैं स्क्रीन पर देखें आप कुछ ल आपकी जो आगने वाले कंप्रिक अग्जाम है उनके लिए बहुत इंपर्टन डुल करेंगा ठीक हुआ। START करता है वीडियो को टाइम इस ना करते और ट्रिक नकषिण क्या होता है श्चान करेंगे ठीक है है बैक स्कुझत होता है ठीक है चलुकर करता है है चिस इस व्यक किस किस पर लगता है तो ट्रिक यह है कि मिर्तियों आई मिर्तियों आई क्यों आई है क्यों कि किर्सी व्यसा है धन संपती निगम भू पुंजी वो क्या हुआ हार गया था इसलिए उसको क्या आ गया मिर्तियों आ गया ठीक है अब मिर्तियों आ गया इससे क्या होता है मिर्ति में आएंगे डारेक्ट टेक्स में ठीक है यह सब डारेक्स करके अंदर आएंगे ठीक है भू से भूर अजस्वा पुंजी हो गया और उपार यह सब हो जाएंगे अमरे डारेक्ट ठीक है अब बात करते हैं इंडारेक्ट है इंडारेक्ट वो होता है जो परत्यक्स इस ऐसे क पर को क्या का जाता है एपर्तियक्स कर का जाता है ठीक है जिसका मौधिक भार दूसरों पर डाला जाता है अर्थात करका वास्तविक भार उस वक्ति पर नहीं परता जो से आधा काता है इस ट्रिक के माधिम से हम यह जानेंगे कि कौन-कौन से अपर्तियक्स करके अंदर आते सी यू से कस्टम यानि कस्टम टैक्स वो किसमें इंडारेक्ट टैक्स में आएगा ठीक है और उसके बाद से होता है सर्विस टैक्स ठीक है और M से हो गया मार्केट टैक्स या वैट टैक्स जीसे कहता है बजार कर उतपात कर सीमा कर सेवा कर और बजार कर ठीक है और इसके अल तो उमीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और ट्रिक के मादेम सब जल्डी याद करेंगे पहली ट्रिक थी मिर्तियों आई उसे कैसे क्योंकि उसकी संपत्ति हो गई भू हो गया हार हो गया सौरी संपत्ति भू धन किर्सी वैसाय में उसे क्या हो गई तो इससे मि जिलने कस्टम टेग्स एक मार्केट टेक्स एंटरेंट्मन टेक्स ठीक है और इसके बाद ऐस से मैं से उसे और संप्ति या सबकर करें इन्दारेक्ट टेक्स्ति के थीक है तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और जेर किजए जाद जादा प्राइडी पॉइंट को ठीक है और वीडियो देखने के लिए